हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे Learning Group चैनल पे। आज है 30 मार्च। हम आज इस वीडियो में 29 और 30 मार्च से रिलेटेड जो भी Current Affairs के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वित्त मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2024 में भारत की जीडीपी विकास दर कितनी रहेगी? वित्त मंत्रालय ने अपनी रिपोर्ट जो है 2024 फाइनेंशियल ईयर के लिए जारी कर दी है और इसके अनुसार भारत की जीडीपी विकास दर रहेगी 8%। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। इससे पहले एनएसओ ने अपनी रिपोर्ट जारी की थी जिसके अनुसार उन्होंने विकास दर जो है वो 7.6 बताई थी। ये एनएसओ ने जारी की थी। ये हाल ही में फिलहाल वित्त मंत्रालय ने जारी की है जिसके अनुसार जो है जीडीपी विकास दर 8% रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में कौन सा देश पहली बार मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लेगा? सऊदी अरेबिया जो है पहली बार ये देश मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में भाग लेगा। सऊदी अरेबिया की कैपिटल है रियाद और इसकी करेंसी है सऊदी रियाल। सऊदी अरेबिया मध्य पूर्व में dream of the desert train launch कर रहा है। ब्रांड फाइनेंस इंश्योरेंस 100 के अनुसार सबसे मजबूत जीवन बीमा ब्रांड कौन सा बना है? ब्रांड इंश्योरेंस 100 के अनुसार सबसे मजबूत जीवन बीमा जो है वो भारतीय जीवन बीमा एलआईसी बना है। बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में 12,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो भारत से पहले खिलाड़ी जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच में 12,000 रन बनाए हैं वो हैं विराट कोहली। अगला प्रश्न देखिए, चुनाव आयोग ने चुनाव प्रक्रिया की निगरानी के लिए कौन सी ऐप लॉन्च की है? तो चुनाव आयोग ने हाल ही में चुनाव प्रक्रिया की निगरानी के लिए सी विजिल ऐप जो है ये लॉन्च की है। सक्षम ऐप भी चुनाव आयोग द्वारा लॉन्च की गई थी। सक्षम ऐप जो है वो 85 साल और इससे अधिक उम्र वाले बुजुर्गों के लिए होम से, घर से ही मतदान की फैसिलिटी और जो विकलांग लोग हैं उनके लिए ये ऐप जारी की गई थी। सखी ऐप इसरो के द्वारा गगनयान चालक दल की सहायता के लिए लॉन्च की गई थी। तो सभी आप रिलेटेड ऐप ध्यान रखेंगे किसके द्वारा लॉन्च की गई और ये क्यों लॉन्च की गई हैं। अगला क्वेश्चन, लैटिन अमेरिकी क्लब पर हस्ताक्षर करने वाले पहले भारतीय फुटबॉलर कौन बने हैं? तो अमेरिका, लैटिन अमेरिका क्लब पे हस्ताक्षर करने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं विजय छेत्री और ये एक फुटबॉल खिलाड़ी हैं।
अगला प्रश्न देखिए, ईवी चार्जिंग स्टेशन के लिए टाटा ने किसके साथ साझेदारी की है? तो ईवी की चार्जिंग स्टेशन से रिलेटेड टाटा ने एचपीसीएल से साझेदारी की है। एचपीसीएल की फुल फॉर्म है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड और इसकी स्थापना की गई थी 1952 में और हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। अगला प्रश्न, कल्याण चालुक्य राजवंश से संबंधित 900 साल पुराना कन्नड़ शिलालेख किस राज्य में मिला है? तो ये मिला है तेलंगाना में। बी ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा। तेलंगाना की कैपिटल की बात करें तो तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद। सीएम है यहाँ के देवनाथ रेड्डी और गवर्नर हैं सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईपीएल इतिहास का सबसे बड़ा टीम स्कोर किसने बता बनाया है? आईपीएल इतिहास में सबसे बड़ा टीम स्कोर बनाया है राइजर्स हैदराबाद ने। बी ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा। और कितने टोटल इन्होंने रन बनाए हैं? 277 और थ्री विकेट्स पर ये स्कोर जो है इन्होंने बनाए हैं। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में आई वार्षिक भारत टीबी रिपोर्ट के अनुसार 2015 से टीबी के नए मामलों में कितने प्रतिशत गिरावट हुई है? तो इस रिपोर्ट के अनुसार 2015 के बाद टीबी के नए मामलों में 16 परसेंट जो है वो गिरावट देखी गई है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाया है? समलैंगिक विवाह को हाल ही में मान्यता दी है थाईलैंड ने। थाईलैंड की बात करें तो थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक और यहाँ की करेंसी है थाई बाट। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.